हेलो फ्रेंड्स, इंटरनेट की यह क्लास एट वीडियो है और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Google Chrome का इंट्रोडक्शन। इस वीडियो में हम Google Chrome का पूरा परिचय देखेंगे, किस भाग को क्या कहते हैं। अगर आप लोग इंटरनेट सीख रहे हो तो Google Chrome को भी चलाना आना चाहिए, क्योंकि जब हमें कोई भी जानकारी इंटरनेट के माध्यम से सर्च करनी हो या फिर उस जानकारी तक हम पहुंचना चाहें तो हम इंटरनेट के माध्यम से किसी ना किसी एक वेब ब्राउज़र का ही यूज करते हैं। तो जो Google Chrome होता है, Google Chrome हमारा एक प्रकार का वेब ब्राउज़र है, इसलिए हमें वेब ब्राउज़र की पूरी इंफॉर्मेशन और किस भाग को क्या कहते हैं जाननी चाहिए। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं और Google Chrome को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर हम भी अपने कंप्यूटर की डेस्कटॉप स्क्रीन पे हैं। Google Chrome तो आप लोगों को ओपन करना आता ही होगा, क्योंकि बहुत ही इंटेलिजेंट आजकल दुनिया हो गई है। तो हम अपने कंप्यूटर में यहाँ पे हमने टास्क बार में Google Chrome को पिन करके रखा हुआ है। Google Chrome पे हमने क्लिक किया और हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ रहा है। क्योंकि हमने अपने कंप्यूटर में इतने यूजर बना के रखे हुए हैं, इसीलिए ये सभी यूजर्स आ रहे हैं। अगर आप में केवल एक ही यूजर है तो इस तरीके का इंटरफेस नहीं ओपन होगा, आप में कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। जो हमारा Google Chrome है, यहाँ पे हमने पहले से ही सेटिंग करके रखी, इसीलिए कलरफुल में Google Chrome आ रहा है। तो हमारा Google Chrome यहाँ पे ओपन हो गया। आप लोग देख पा रहे होंगे, जब हम Google Chrome को ओपन करते हैं तो Google Chrome का इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। सबसे पहले ऊपर जो पट्टी होती है Google Chrome में, इसको हम टाइटल बार के नाम से जानते हैं। टाइटल बार के नाम से हम इसको जानते हैं। और यहाँ पे जो एक दिखाई दे रहा है न्यू टैब, ये हमारा न्यू टैब है। और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम दूसरा टैब ला सकते हैं और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम तीसरा टैब ला सकते हैं। हर टैब पर हम इंटरनेट के माध्यम से एक अलग-अलग नई जानकारी सर्च कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे न्यू टैब को ओपन किया और यूट्यूब पे क्लिक करेंगे, इसमें हम यूट्यूब को ओपन कर लेंगे और इस न्यू टैब को क्लिक करेंगे, इसमें हम गूगल ट्रांसलेट को ओपन कर लेंगे और इस न्यू टैब को क्लिक करेंगे, इसमें हम कोई भी जानकारी सर्च कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे वेबसाइट को ही ओपन कर लिया U P C I S S YouTube dot com. तो यहाँ पे हमने तीनों टैब में अलग-अलग जानकारी ओपन कर ली और हम तीनों टैब में अलग-अलग जानकारी का यूज कर सकते हैं। तो इसीलिए Google Chrome में अगर हमें कोई अलग-अलग जानकारी ढूंढनी चाहिए तो यहाँ से हम जो हमारा होता है न्यू टैब लाने का ऑप्शन, यहाँ से हम नॉर्मली हम न्यू टैब को ओपन कर सकते हैं। अगर इनको हटाना चाहें तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये हट जाएगा। इसको यहाँ से हटा सकते हैं, इसको यहाँ से हम हटा भी सकते हैं। ये हमारा लास्ट टैब है, अगर इस पे क्लिक करेंगे तो ये टैब हमारा बंद हो जाएगा।
तो आप लोग समझ गए होंगे कि न्यू टैब का काम क्या होता है। फिर टाइटल बार के राइट साइड में तीन बटन हैं। यहाँ पे सबसे पहला जो हमारा बटन दिया है क्लोज का, ये रेड कलर का जो क्रॉस का सिंबल दिखाई दे रहा है क्लोज का होता है। अगर हम इस पे क्लिक करेंगे तो Google Chrome हमारा पूरा बंद हो जाएगा। फिर इसके बाद नेक्स्ट जो बटन है रिस्टोर डाउन की, अगर हम यहाँ से रिस्टोर डाउन पे क्लिक करेंगे तो जो हमारा Google Chrome है कुछ इस स्क्रीन में आ जाएगा, यानी कि छोटी स्क्रीन में। अगर यहाँ से हम इसको छोटा बड़ा करना चाहें तो नॉर्मली यहाँ से हम इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं और टाइटल बार में माउस की लेफ्ट बटन दबा के जिस साइड में रखना चाहें रख सकते हैं। और इसकी अगर हमें हाइट बढ़ानी हो तो यहाँ से हाइट बढ़ा सकते हैं, अगर इसकी विड्थ बढ़ानी हो तो नॉर्मली यहाँ से भी हम इसकी विड्थ बढ़ा सकते हैं और जिस साइड में रखना चाहें उठा के हम रख सकते हैं। अगर इसको हम फिर फुल स्क्रीन में लाना चाहें तो इसी में एक बटन दी हुई है, इसको हम मैक्सिमाइज के नाम से जानते हैं, जो आप लोगों को दिखाई दे रही होगी। क्लिक करेंगे, यहाँ से इसको हम फुल स्क्रीन में कर सकते हैं। तो एक ये तरीका है, या फिर टाइटल बार में हम दो बार क्लिक करेंगे, Google Chrome छोटी स्क्रीन में हो जाएगा, रिस्टोर डाउन। फिर इस पर हम क्लिक करेंगे डबल और Google Chrome फुल स्क्रीन में हो जाएगा। तो एक ये तरीका होता है, या फिर इस पर डबल क्लिक किया, Google Chrome छोटी स्क्रीन में हो जाएगा। टाइटल बार में माउस की लेफ्ट बटन दबा के रखेंगे और इसको ऊपर स्क्रॉल करेंगे, इस तरीके से हमारा Google Chrome फुल स्क्रीन में हो जाएगा। तो हमने तीन बटन को भी समझ लिया कि इसका यूज क्या होता है। फिर टाइटल बार के नीचे जो आप लोगों को एक पट्टी दी हुई है, इसको हम बोलते हैं सर्च बार। अगर हमें Google Chrome में कोई भी जानकारी ढूंढनी हो तो यहाँ पे जो URL लिखा होता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, URL का फुल फॉर्म है। कोई भी जानकारी ढूंढनी हो यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब जो भी चीज़ें हमें सर्च करनी हो यहाँ से हम सर्च भी कर सकते हैं। हाल ही में जो हमने चीज़ें सर्च की वो यहाँ पे शो हो रही हैं। जैसे यहाँ पे हम सर्च करना चाहते हैं UPCISS Prime, यहाँ पे हमने सर्च किया UPCISS Prime और इंटर बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पे UPCISS Prime की जितनी भी इंफॉर्मेशन होंगी सारी की सारी यहाँ पे इंफॉर्मेशन आ जाएंगी। सबसे पहले आप लोगों को ऊपर मिलेगी UPCISS YouTube dot com की वेबसाइट और यहाँ पे UPCISS Prime का यूट्यूब चैनल जो है वो यहाँ पे मिलेगा। तो इस तरीके से जितने भी यहाँ पे चैनल हैं सारे मिल जाएंगे, यानी कि पूरा का पूरा जो मैटर ऊपर है ऊपर UPCISS और UPCISS Prime का ही मैटर है। तो यहाँ से आप अगर कोई भी जानकारी सर्च करना चाहें तो यहाँ से भी सर्च कर सकते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट जो है यहाँ पे बुक मार्क सिंबल दिया हुआ है।
बुकमार्क का काम क्या होता है, जैसे कि मान लिया हमने यहाँ पे यूट्यूब को ओपन कर लिया, यूट्यूब को हमने ओपन किया और हम इस वाले वीडियो को प्ले कर लेते हैं या फिर इस वीडियो को प्ले करते हैं। जिस भी वीडियो को प्ले करना हो यहाँ पे क्लिक करेंगे, वीडियो हमारा यहाँ पे प्ले हो जाएगा। अब हम चाहते हैं जब हम नेक्स्ट डे अपने इस वीडियो को ओपन करें तो हमारा डायरेक्ट यही वीडियो ओपन होना चाहिए और कोई चीज़ें ना ओपन हो, यानी कि हमें बार-बार ढूंढनी ना पड़े। अब जैसे कि हम इसको देख रहे हैं, अगर कट कर देंगे तो हम अगले दिन फिर इसको ढूंढेंगे कि ये वीडियो कहाँ पे है। अगर हम ये चीज़ नहीं चाहते हैं तो इस वीडियो को यहाँ पे जो बुक मार्क का सिंबल है क्लिक करेंगे और यहाँ से हम ऐड कर लेंगे, यानी कि डन करेंगे, बुक मार्क का सिंबल हट जाएगा और यहाँ से इसको हम इस तरीके से बंद कर देंगे। तो ये चीज़ें हमारी यहाँ पे बंद हो जाएंगी। फिर यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ऑल बुक मार्क्स का, इस पर क्लिक करेंगे। अब जो भी चीज़ें हमने वहाँ पे ऐड की थी, जो भी चीज़ें हमने बुकमार्क में ऐड की हैं वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ से ऑल बुकमार्क में दिखाई देंगी। और सबसे नीचे यहाँ पे लिखा है Types Of Internet कनेक्शन, क्योंकि हमने इसी को इसमें ऐड किया था, इस पर क्लिक कर लेंगे, डायरेक्ट हमारा वही वीडियो यहाँ पे ओपन हो जाएगा जो हमने भी ओपन किया था, जो हमने इस बुकमार्क वाले पोर्शन में ऐड किया था। तो आप लोग समझ गए होंगे। अगर इसमें से हमें किसी भी चीज़ को हटाना हो तो उस पर हम राइट बटन क्लिक करके डिलीट करेंगे, वो चीज़ नॉर्मली यहाँ से हम हटा भी सकते हैं। कुछ इस तरीके से राइट क्लिक करके डिलीट कर देना होता है। ये हमारे बुकमार्क होते हैं। फिर यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साइड पैनल का, हम साइड पैनल पे क्लिक करेंगे तो जो भी चीज़ें हमने हाल ही में सर्च की हैं या फिर बुकमार्क में ऐड की हैं तो वो चीज़ें यहाँ पे हमारी शो होती हैं। कुछ इस तरीके से अगर इनको हटाना हो तो इस पर क्लिक करके यहाँ से भी डिलीट कर सकते हैं। अगर ओपन न्यू टैब पे क्लिक करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो न्यू टैब में हमारा वही वीडियो ओपन हो जाएगा।
यह internet की क्लास थ्री।
और ये अलग टैब है, अलग टैब है, यहाँ से इसको हटा भी सकते हैं। फिर हम इसी पे क्लिक करेंगे ओपन न्यू विंडो। अगर हम इस वीडियो को एक अलग विंडो में ओपन करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। जैसे कि अभी जो यहाँ पे ओपन है हमारा Google Chrome, Google Chrome एक अलग विंडो में है, एक, एक विंडो है और न्यू विंडो में क्लिक करेंगे तो हमारे सामने Google Chrome की दूसरी विंडो ओपन हो जाएगी इस तरीके से।
यह internet की।
अगर इसको मिनिमाइज कर देंगे तो अलग रहेगा, अगर हम उसी विंडो को ओपन करेंगे तो उस विंडो में अलग वीडियो चलेगा। ये भी आप लोग जान गए होंगे कि न्यू विंडो का काम क्या होता है।
ये होते हैं हमारे स्लाइड पैनल का ऑप्शन, जिसमें जो भी चीज़ हम हाल ही में ओपन किए हों या सर्च किए हों वो चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। फिर इसके बाद कंट्रोल योर म्यूजिक का ऑप्शन आता है, यानी कि जो इसके पीछे न्यू विंडो में हमारा वीडियो चल रहा हो, अगर इसका हमें कैप्शन शो कराना हो तो यहाँ पे कैप्शन पे टिक कर देंगे, कैप्शन यहाँ से डाउनलोड होने लगता है। अगर यहाँ से हम वीडियो को रोकना चाहें तो यहाँ से वीडियो को रोक सकते हैं। इस तरीके से जानकारी जानना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, जो हमने यहाँ पे ऐड किया वो चीज़ें यहाँ से हट जाएंगी। तो ये भी आप लोग समझ गए होंगे। न्यू विंडो जो थी, न्यू विंडो यहाँ पे है, इसको यहाँ से क्लोज करना हो तो क्लोज कर देंगे, ये चीज़ यहाँ से बंद हो जाएगी। फिर इसके बाद जो यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है, ये क्या होता है, जो चीज़ें हमने यहाँ पे ऐड की हैं, यानी कि जो हमारा ईमेल इसमें हमने अटैच किया है इस Google Chrome से, Google Chrome को हमने ईमेल के माध्यम से साइन अप किया है, तो वही चीज़ हमारी यहाँ पे दिखाई दे रही है जो हमारी ईमेल होती है। फिर यहाँ पे एक थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, इसमें जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक न्यू टैब का ऑप्शन है। इसका यूज क्या होता है, अगर हम नॉर्मली न्यू टैब लाना चाहें तो यहाँ से भी ला सकते हैं, अगर यहाँ से नहीं लाना चाहते हैं तो यहाँ पे जाएंगे, न्यू टैब पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने एक नया टैब ओपन हो जाएगा। या फिर इसकी शॉर्टकट कंट्रोल टी होती है, कंट्रोल टी प्रेस कर सकते हैं, वो भी हम ला सकते हैं न्यू विंडो। न्यू टैब हम कंट्रोल टी की सहायता से भी ला सकते हैं। फिर इसके बाद न्यू विंडो का ऑप्शन आता है। न्यू विंडो का काम क्या होता है, जैसे कि अभी हमारे सामने एक विंडो ओपन है और यहाँ पे टास्क बार में देखो, जब माउस का कर्सर लेके Google Chrome पे जाते हैं तो यहाँ पर भी एक ही विंडो दिखाई दे रही है। हम यहाँ पे आएंगे, न्यू विंडो पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक दूसरी विंडो ओपन होके आ जाएगी। तो आप लोग देख पा रहे होंगे इसके नीचे पहली विंडो है, दूसरी विंडो है और Google Chrome में भी यहाँ पे हमारी दो विंडो दिखाई दे रही हैं। तो इस तरीके से अगर दो विंडो पे काम करना हो तो कर सकते हैं। फिर यहाँ पे थर्ड जो ऑप्शन है कंट्रोल शिफ्ट एन, इसकी शॉर्टकट है। इसका यूज क्या होता है, न्यू इनकोग्निटो विंडो। इसका यूज क्या है, जैसे कि जब हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमारे ब्लैक वर्जन में Google Chrome ओपन होता है। यहाँ पे जो भी प्राइवेट चीज़ें हमको सर्च करनी हो सर्च कर सकते हैं, उनको देख सकते हैं और जो भी उनकी हिस्ट्री होगी हमारे Google Chrome में रिस्टोर नहीं होगी। अगर कोई भी चीज़ हम इसमें देखते हैं तो वो उस चीज़ की हिस्ट्री हमारे Google Chrome में स्टोर नहीं होती है, इसीलिए हम इसका यूज कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आर ट्रूथ पॉइंट, यानी कि हमारे कंप्यूटर में जितने भी यूजर हमने बनाए हैं, यानी कि जितने माध्यम से हमने ईमेल आईडी ऐड की है, जो जो ईमेल आईडी ऐड है, तो वो चीज़ें हम यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं और यहाँ से हम देख भी सकते हैं। फिर इसी में यहाँ पे एक नीचे ऑप्शन मिलेगा हिस्ट्री। हिस्ट्री का काम क्या होता है, बाई चांस हमने इस Google Chrome में बहुत सारी जानकारी सर्च की है, अगर हिस्ट्री जानना हो तो यहाँ से हम हिस्ट्री वगैरह जान सकते हैं। फिर इसी में यहाँ पे नीचे डाउनलोड का ऑप्शन दिया है। जब हम Google Chrome के माध्यम से कोई भी चीज़ डाउनलोड करते हैं तो उसको यहाँ से डाउनलोड ऑप्शन में क्लिक करके वो चीज़ यहाँ से हम देख भी सकते हैं कि कौन-कौन चीज़ें हमने यहाँ पे ऐड की हैं। फिर इसी में यहाँ पे दिया हुआ है बुक मार्क्स लिस्ट, यानी कि जो भी चीज़ें हमने यहाँ से बुक मार्क करके रखते हैं वो चीज़ें यहाँ पर भी दिखाई देंगी। अगर उनको डिलीट करना हो नॉर्मली यहाँ से भी डिलीट कर सकते हैं। और इसी में यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है क्लियर ब्राउजिंग डाटा। अगर हम अपने Google Chrome का डाटा हटाना चाहें तो यहाँ से हटा भी सकते हैं। अगर इसके पीछे जो पेज है यानी कि Google Chrome ओपन है, यहाँ से जूम का ऑप्शन है, यहाँ से हम जूम भी कर सकते हैं, यहाँ से जूम आउट भी कर सकते हैं। प्रिंट का ऑप्शन दिया है, अगर हम इसको प्रिंट करना चाहें तो प्रिंट पे क्लिक करेंगे, प्रिंट का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, यहाँ से हम प्रिंट भी कर सकते हैं। इसके लिए कंप्यूटर में प्रिंटर ऐड होना चाहिए। फिर यहाँ पे translate, search this page with Google. By chance यहाँ पे हम कोई भी चीज़ ओपन कर लेते हैं, जैसे यहाँ पे हम क्लिक करके ओपन करते हैं और थ्री डॉट में आएंगे, search this page with Google. इस पेज को हम गूगल में अगर सर्च कराना चाहें तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसी चीज़ से जो भी जानकारी हमें गूगल में ढूंढनी हो नॉर्मली यहाँ पे गूगल में भी हम सर्च कर सकते हैं। और जो हमारा वेब ब्राउज़र होता है इसको भी गूगल ने ही बनाया है। फिर यहाँ पे जाएंगे थ्री डॉट में और ट्रांसलेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से ट्रांसलेट का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। अगर हमें कोई भी जानकारी हिंदी में ट्रांसलेट करना हो तो यहाँ से हिंदी में रख सकते हैं। इंग्लिश पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से वो जानकारी हम इंग्लिश में कर सकते हैं। फिर इसी के बाद फाइंड एंड एडिट का ऑप्शन दिया है। कोई भी चीज़ फाइंड करनी हो, ढूंढनी हो तो यहाँ पे हम ढूंढ भी सकते हैं। उसके लिए थ्री डॉट में जाएंगे और यहाँ पे फाइंड एंड एडिट में जाएंगे। जाने के बाद यहाँ पे हम फाइंड पे क्लिक करते हैं। जो भी चीज़ ढूंढनी हो, जैसे हम यहाँ पे U P C I S S ढूंढना चाहें तो यहाँ पे U P C I S S type करेंगे और पूरे पेज में जहाँ जहाँ यू पी सी आई है हाईलाइट हो जाएगा और इस पेज में सैंतीस यू पी सी आई लिखे हुए हैं। तो ये चीज़ हम फाइंड भी कर सकते हैं। और इसी में यहाँ पे कट का ऑप्शन दिया है, कोई भी चीज़ कट करनी हो नॉर्मली यहाँ से हम कट वगैरह भी कर सकते हैं। ये चीज़ें बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इनका यूज आप जितना करोगे बहुत ही आसानी से समझ जाओगे। फिर इसमें जो नेक्स्ट ऑप्शन है, नेक्स्ट ऑप्शन हमारा सेव का है, सेव एंड शेयर का, यानी कि जो ये वेब पेज है इसको सेव करना चाहें तो कंट्रोल एस या फिर इस पर क्लिक करेंगे, इस वेब पेज को हम इसमें सेव भी कर सकते हैं। यहाँ पे बॉक्स बन के आ जाएगा, जिस भी लोकेशन पे सेव करना हो नॉर्मली हम सेव कर सकते हैं। तो इनका यूज आप अच्छे से करोगे, बहुत ही अच्छे से समझ जाओगे। कॉपी करना हो या कोई हमको क्रिएट शॉर्टकट बनाना हो या क्रिएट क्यू आर कोड इसका निकालना हो तो यहाँ से हम क्यू आर कोड भी जनरेट कर सकते हैं।
तो ये नॉर्मल चीज़ें हैं, आप इनका यूज जितना करोगे समझ जाओगे। तो यहाँ पे हमारे तीन ऑप्शन रह गए थे जो हमने सर्च बार के राइट साइड को हमने कवर भी कर लिया और लेफ्ट साइड के तीन ऑप्शन रह गए। यहाँ पे हमारा जो दिया है ये होता है बैक के लिए, ये होता है फॉरवर्ड यानी कि आगे के लिए, ये होता है रिफ्रेश के लिए। जैसे कि मान लिया हमने यहाँ पे यूट्यूब को ओपन कर लिया, यूट्यूब हमारा ओपन हो गया है। अगर हम अब इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम बैक हो जाएंगे, यानी कि वो चीज़ हट जाएगी। जैसे हमने यूट्यूब को फिर से ओपन किया, यूट्यूब को ओपन कर लिया, यहाँ पे हम कोई भी जानकारी ओपन करते हैं, जैसे कि हमने इस वीडियो को ओपन किया, अगर हम अब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक एक स्टेप पीछे चले जाएंगे। अगर इसके आगे फॉरवर्ड का ऑप्शन इस पर क्लिक करें तो डायरेक्ट हमारा वही वीडियो ओपन हो जाएगा। यहाँ से हम पीछे जा सकते हैं, यहाँ पे हम आगे आ सकते हैं। फिर यहाँ पे रिफ्रेश का ऑप्शन दिया है, यहाँ से कोई भी जानकारी अगर हमको रिलोड करनी हो तो यहाँ से रिफ्रेश करेंगे, पूरा वेब पेज जो होगा वो यहाँ से रिलोड हो जाएगा। तो ये भी आप लोग समझ गए होंगे कि यहाँ से तीन बटन का यूज क्या होता है। फिर यहाँ पे जो सर्च बार के नीचे यहाँ पे चार पांच ऑप्शन हमारे ऐड हैं, जैसे सर्किट डिजाइन का, एक्सेल का, यूट्यूब, गूगल, यानी कि ये चीज़ें क्या होती हैं। जैसे कि जो भी चीज़ें हमने बुकमार्क में ऐड करते हैं वो चीज़ें यहाँ पे दिखाई देती हैं। इनको हम इसलिए ऐड कर लेते हैं कि बहुत ही आसान होता है इस एप्लीकेशन तक पहुँचना। ये आप लोग बहुत ही आसानी से कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मान लिया हमने क्रिकबज को ओपन किया, क्रिकबज को ओपन किया और यहाँ पे क्लिक करके इसको हम डन कर देंगे। जब डन करेंगे तो ये चीज़ें यहाँ पे आ जाएंगी। अभी क्रिकबज इसमें है, बाई चांस राइट क्लिक करके यहाँ से डिलीट कर देंगे, इनको डिलीट भी कर सकते हैं और ये चीज़ें हम यहाँ से ऐड करके इसमें रख भी सकते हैं। देखो हमने क्रिकबज को इसमें रख लिया, नई विंडो में आएंगे। अब हमें क्रिकबज सर्च करने की ज़रूरत नहीं, बस यहाँ पे क्लिक करेंगे हमारे सामने क्रिकबज ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके से इसका यूज होता है। फिर यहाँ पे जीमेल का ऑप्शन दिया है। जीमेल का काम क्या होता है, जीमेल पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी हमारी ईमेल अटैच है वो ईमेल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो इस तरीके से इसका यूज कर सकते हो। जीमेल को ओपन करना हो यहाँ पे ओपन कर सकते हो। इमेज का मतलब क्या होता है, हम चाहते हैं इस Google Chrome में केवल हमको इमेज ही सर्च करनी है, बल्कि कोई इन्फॉर्मेशन नहीं सर्च करना। इमेज पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने एक नया गूगल का पेज ओपन हो जाएगा। जो भी चीज़ें हम इसमें सर्च करेंगे यहाँ पे केवल इमेज ही आएंगी, बल्कि कुछ भी मैटर नहीं आएगा। आप लोग देख पा रहे होंगे इमेज केवल आ रही हैं। इस तरीके से मान लिया यहाँ पे हम U P C I S S prime type करते हैं तो यहाँ पे U P C I S S prime की जितनी भी इमेज होंगी केवल U P C I S S prime की ही इमेज यहाँ पे दिखाई देंगी। जैसे UPCISS Prime का लोगो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे बैकग्राउंड में जो इमेज लगी है वो शो हो रही है। यहाँ पे जो ADCA की क्लास वन वीडियो है उसका बैनर यहाँ पे दिखाई दे रहा है, थंबनेल दिखाई दे रहा है। यानी कि UPCISS और UPCISS Prime पे जितनी भी इमेज यहाँ पे अपलोड की गई हैं वही चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। तो आप लोग हमारे चैनल पर जाकर UPCISS Prime जो हमारा चैनल का नाम है, जो भी चीज़ देखना चाहो, यानी कि ADCA कंप्यूटर कोर्स अगर बिल्कुल बेसिक से सीखना चाहो तो आप बहुत ही आसानी से इस चैनल पर जाकर ये लोगो है आप लोग देख सकते हो, बिल्कुल फ्री में ADCA कोर्स सीख सकते हो। तो ये भी समझ में आ गया होगा कि यहाँ से हम इमेज ढूंढ सकते हैं। फिर इसके बाद सर्च लाइव, अगर हमें कोई लाइव से इंफॉर्मेशन सर्च करनी हो नॉर्मली हम लाइव का यूज कर सकते हैं। फिर यहाँ पे जो आप लोगों को गूगल ऐप्स दिखाई दे रहे हैं, इसका यूज क्या होता है, यानी कि गूगल की तरफ से जितने भी एप्लीकेशन बनाए गए हैं वो हमारे गूगल ऐप्स में हैं। यहाँ से हम किसी भी गूगल ऐप्स को ओपन कर सकते हैं। फिर यहाँ पे हमारा ऑप्शन आता है गूगल अकाउंट। अगर हमने गूगल क्रोम को इस अकाउंट से ऐड किया है, किसी जीमेल से ऐड किया है, तो वो चीज़ें यहाँ पे दिखाई देंगी। फिर यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन दिया है सर्च बार। नॉर्मली यहाँ से भी सर्च कर सकते हैं, अगर कोई भी इंफॉर्मेशन हमको सर्च करना हो तो यहाँ से भी हम सर्च कर सकते हैं। फिर यहाँ पे एक ऑप्शन आता है ऐड शॉर्टकट। हम चाहते हैं कुछ ऐसी जानकारी है जिसको हम बार-बार नहीं सर्च करना चाहते हैं तो उसको हम शॉर्टकट के रूप में ऐड कर सकते हैं। जैसे कि हम चाहते हैं हमें अगर यूट्यूब ओपन करना है तो हम बार-बार यूट्यूब ओपन ना करें, उसको ऐड शॉर्टकट कर लेंगे। तो कैसे करते हैं, जैसे यहाँ पे सर्च बार है, यहाँ पे हम टाइप करते हैं यूट्यूब, यहाँ पे हम सर्च कर लेंगे यूट्यूब, इंटर करेंगे, यूट्यूब ओपन हो जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे, यूट्यूब हमारा यहाँ पे ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पे ऊपर जो सर्च बार है इसमें क्लिक करना है और राइट क्लिक करना, इसका URL हमको कॉपी कर लेना है। URL यहाँ से कॉपी करेंगे, फिर यहाँ से हम बैक कर देंगे, ऐड शॉर्टकट पे क्लिक करेंगे, नेम यहाँ पे जो भी देना हो तो यहाँ पे हम नेम दे देते हैं YOU यानी कि यूट्यूब, यहाँ पे हम नाम देंगे। URL में जो हमने कॉपी किया राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से पेस्ट कर देंगे और डन करा लेंगे, तो यूट्यूब हमारा इसमें ऐड हो जाएगा। अगर यहाँ पे हम व्हाट्सअप ऐड कराना चाहें तो इस सर्च बार में जाना या फिर यहाँ पे जाना है, यहाँ पे हम सर्च कर लेंगे व्हाट्सअप। जैसे ही हम यहाँ पे व्हाट्सअप सर्च करेंगे और व्हाट्सअप का विंडो ओपन हो जाएगा। फिर व्हाट्सअप वेब पे क्लिक करेंगे, व्हाट्सअप वेब पे क्लिक करेंगे और ऊपर सर्च बार में राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से हम कॉपी कर लेंगे। फिर यहाँ से इसको हम बैक कर देंगे, बैक हो जाएगा। ऐड शॉर्टकट में जाएंगे, यहाँ पे हम अगर ऐड करना है, जो भी नाम डालना है तो नॉर्मली यहाँ पे हम नाम टाइप कर देंगे, नाम टाइप करेंगे और यहाँ पे URL हम पेस्ट कर देंगे। URL हम इस तरीके से पेस्ट करेंगे और यहाँ से डन करा लेंगे तो व्हाट्सएप इसमें हमारा ऐड हो जाएगा। अब जो चीज़ें हम ऐड कर लेते हैं, ओपन करना और नॉर्मली क्लिक करेंगे, वही चीज़ हमारी ओपन हो जाएगी। अगर यूट्यूब पे ओपन करेंगे तो यूट्यूब हमारा ओपन हो जाएगा। तो ये चीज़ें शॉर्टकट में हम ऐड करते हैं, बहुत ही आसान है। और इस पर राइट क्लिक करना, इस पर जो थ्री डॉट है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे रिमूव कर दें, इनको नॉर्मली यहाँ से हटा भी सकते हैं। फिर सर्च बार में यहाँ पे माइक दी हुई है। अगर बाई चांस यहाँ पे हम टाइप करके नहीं लिखना चाहते तो माइक पे क्लिक करेंगे। ध्यान है जब हम कंप्यूटर यूज कर रहे हैं, अगर माइक पे क्लिक करते हैं तो हमारे कंप्यूटर से माइक कनेक्ट होना चाहिए, क्योंकि हम बोल जो भी बोलेंगे वो माइक के माध्यम से ही सुनेगा। अगर लैपटॉप का यूज करते हैं तो उसके लिए हमें माइक की ज़रूरत नहीं होती है। यहाँ पे हम माइक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमको अलाउ कर देना है, अलाउ करेंगे। देखो जो चीज़ हम बोल रहे हैं वो चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है। इसको बाइक करते हैं और यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे। What is computer, computer क्या है? तो आप लोगों ने देखा जो भी चीज़ हमने वहाँ पे बोला वो चीज़ यहाँ पे सर्च हो जाएगी। तो इस तरीके से हम इस माइक का यूज करते हैं। तो इस वीडियो में हमने देखा कि Google Chrome क्या है और इसका यूज कैसे करते हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो था। अगर आप लोग कंप्यूटर इंटरनेट सीख रहे हो तो आप लोग Google Chrome का परिचय देख लिए होंगे, क्योंकि Google Chrome का परिचय यानी कि Google Chrome का इंट्रोडक्शन हर यूजर को आना चाहिए, क्योंकि Google Chrome जो ब्राउज़र है सबसे ज़्यादा यूज किया जाने वाला हमारा ब्राउज़र है। अगर कोई भी व्यक्ति कोई भी जानकारी ढूंढना चाहे तो वह Google Chrome का ही यूज करता है। Google Chrome को गूगल ने बनाया था। तो इस वीडियो में हम यहीं तक रखते हैं और अगले वीडियो में जानेंगे ईमेल आईडी और जीमेल आईडी क्या होती हैं, ईमेल आईडी और जीमेल आईडी में क्या अंतर है। अगर आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, साथ में अगर आप लोग EDCA बेसिक कोर्स करना चाहो तो आप EDCA बेसिक कोर्स हमारे चैनल के माध्यम से यानी कि UPCISS Prime के माध्यम से देख सकते हो। जैसे हम YouTube को ओपन करना है, हमें हमें YouTube को ओपन करना और ऊपर हमको सर्च करना है UPCISS Prime. UPCISS Prime search करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पे सबसे ऊपर ही चैनल मिल जाएगा। यहाँ पे हम जब क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो हमारा चैनल है पूरा चैनल आएगा। आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे ADCA जो कोर्स है बिल्कुल क्लास वन से सिखाया गया है और अभी ADCA की ही सीरीज चल रही है। तो आप लोग इस सीरीज को पूरा जरूर देखिए, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बिल्कुल फ्री में आप लोग UPCISS Prime के माध्यम से ADCA कोर्स सीख सकते हो। और जब हम ADCA का पूरा कोर्स कंप्लीट कर लेंगे तो आप लोगों को बताएंगे कि आप लोग इसका सर्टिफिकेट कैसे पा सकते हो। तो चलिए हम मिलते हैं अगले वीडियो में और अगले वीडियो में जानेंगे ईमेल आईडी और जीमेल आईडी क्या है। Thanks for this watching video.